नमस्कार दोस्तों, GK Arjun sir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन UGC NET/JRF exam इतिहास भाग 187 में, जिसकी परीक्षा जून में संभावित है, लेकिन जून में ये होगा नहीं, हो सकता है कि जुलाई में हो। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपको बता दें, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल हिंदू कुश के उत्तर में स्थित है? यानी कौन सा एक हड़प्पा स्थल है जो हिंदू कुश के उत्तर में स्थित है? तो इसमें आंसर होगा सी, सुर्तगाई। सुर्तगाई यह अफगानिस्तान में स्थित है, जो हड़प्पा स्थल है और हिंदू कुश के उत्तर में स्थित है, सुर्तगाई। क्वेश्चन नंबर 2 है, निम्नलिखित स्थलों में किस एक स्थल की खुदाई प्रस्तर युग से हड़प्पा संस्कृति तक निरंतर वास और सांस्कृतिक विकास का प्रमाण देती है? तो ये प्रमाण देती है मेहरगढ़। आंसर होगा सी, मेहरगढ़ से। यानी मेहरगढ़ जो है सबसे पुराना स्थल है और शायद ये ईसा पूर्व 7वीं शताब्दी जितना पुराना है। क्वेश्चन नंबर 3 है, कथन और कारण से। कथन दिया है, हड़प्पा कालीन संस्कृति के अन्य समकालीन संस्कृतियों से व्यापक व्यापार संबंध थे। और कारण दिया है, कांस्य युगीन सभ्यताएं विस्तृत विनिमय नेटवर्क से प्रतिपालित थी। देखिए इसमें जो है ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए की सही स्पष्टीकरण या व्याख्या नहीं करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। बी इसका आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर चार है, दक्कन के अंश टीले अंश टीले प्रदर्शित करते हैं, यानी दक्कन के अंश टीले किसको प्रदर्शित करते हैं? तो इसमें आंसर होगा सी, नवपाषाण युग के मवेशी रखने वालों की बस्ती के अवशेष। क्वेश्चन नंबर पांच है सुमेलित करने के लिए, तो चलिए इसको सुमेलित करते हैं। चापनी मांडो, तो चापनी मांडो जो है मध्य पाषाण काल से है, चापनी मांडो मध्य पाषाण काल से। कुल्ली, कुल्ली जो है पूर्व हड़प्पा काल से है। अत्रिपक्कम, अत्रिपक्कम जो है पूरा पाषाण युग संस्कृति का है। और डी दिया है इसमें इनाम गांव ताम्र पाषाण संस्कृति का है, यानी इस प्रकार ये सुमेलित है। इसमें आंसर नहीं दिया गया कि क्वेश्चन लंबा हो जाएगा, इसको बस सुमेलित वाले ही दिए हैं, ऑप्शन इसमें नहीं दिए हैं। इस टाइप से तीन चार क्वेश्चन है इस वीडियो में। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है और इसमें जो है कौन से युग्म सही सुमेलित है, नीचे दिए कूट से उत्तर का चयन करना है। आप देखिए यहाँ पर दिया है पहला बस्ती स्थल चिरांद, दूसरा दिया है समाधि स्थल पोरकालम और तीसरा दिया है बस्ती एवं समाधि स्थल पिकली हल। तो ये जो है कौन सी इसमें सही युग्म है तीनों में, तो ये तीनों सही युग्म है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, एक दो तीन इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर आठ है, एक क्वेश्चन मिस हुआ है क्वेश्चन नंबर सात, तो आंसर की इसमें दिए हैं तो उसको देख लीजिएगा, आंसर की में वहाँ पर डैश डैश होगा यानी खाली है। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारत में पूर्व प्रस्तर युग में अधिकांश औजार बने थे। भारत में पूर्व प्रस्तर युग में अधिकांश औजार बने थे, तो किसके बने थे? तो ये बने थे स्फटिक के। किसके? स्फटिक। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित पुरातात्विक स्थानों पर विचार कीजिए। इन स्थानों पर विचार करना है और इसमें कौन सा जो है सही पुरावेश कालानुक्रम नीचे दिए गए उसका चयन करना है। तो चलिए देखते हैं, इसमें आंसर होगा आपका सी, यानी सबसे पहले जो है कुरनिल की गुफाएं थी, इसके बाद दमदमा, फिर टेक्कलकोट, फिर नैकुंड, यानी दो एक तीन चार इसमें आंसर सी वाला सही होगा।
क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन सा एक औजार पूरा पाषाण संस्कृति से संबंधित नहीं है? तो कौन सा एक औजार है जो पूरा पाषाण संस्कृति से संबंधित नहीं है? तो वह है सेल्ट। आंसर हो जाएगा सी, सेल्ट। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित पाठों पर विचार कीजिए और उपरोक्त में से कौन सा वैदिक साहित्य से संबंधित नहीं है? संबंधित नहीं है ये पूछा है इसमें। देखिए शतपथ ब्राह्मण ये तो है, बृहदारण्य उपनिषद ये भी है, आचरांग सूत्र ये वैदिक साहित्य से संबंधित नहीं है, विनय पिटक ये बहुत से ये भी सही वैदिक से संबंधित नहीं है। यानी कि इसमें आंसर होगा तीन और चार इसमें सही होगा। तो चलिए बढ़ते हैं ऑप्शन की ओर। ऑप्शन यहाँ पर देखिए तीन और चार यानी डी इसका आंसर सही होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, मिटानी संस्कृति की धार्मिक अवस्था में निम्नलिखित में से कौन से वैदिक देवता विद्यमान थे? तो इसमें कौन से वैदिक देवता विद्यमान थे? तो इसमें आंसर होगा सी, इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य, ये चार देवता विद्यमान थे वैदिक में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, सुमेलित करने के लिए, तो चलिए इसको सुमेलित करते हैं। शिक्षा, तो शिक्षा किससे संबंधित है? तो शिक्षा जो है स्वर विज्ञान से संबंधित है। पांच ऑप्शन दिया है इसमें। शिक्षा जो है स्वर विज्ञान से, कल्प, कल्प जो है अनुष्ठान से संबंधित है, निरुक्त, निरुक्त जो है व्युत्पत्ति से संबंधित है, इनके विषय है। छंद, छंद किससे संबंधित है? छंद जो है चतुष्पदी वृत्त से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, कथन और कारण से। कथन इसमें दिया है, विश्वामित्र ने सुदास के विरुद्ध दस राजाओं का राज्य मंडल संगठित किया, और कारण दिया है सुदास ने वशिष्ठ को पुरोहित के रूप में अधिमान्य किया। तो इसमें देखिए ए और आर तो दोनों सही है, और आर जो है ए की सही व्याख्या भी करता है, यानी कि इसमें आंसर हो जाएगा ए सही सुमेलित है, ये सही इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, बौद्ध संघ के नियम मूलतः किस पुस्तक में दिए गए हैं? बौद्ध संघ के नियम मूलतः किस पुस्तक में दिए गए हैं? तो बौद्ध संघ के नियम जो है विनय पिटक में दिए गए हैं। संघों का नियम विनय पिटक।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, दूसरा नगरीकरण इंगित करता है। दूसरा नगरीकरण इंगित करता है। तो दूसरा नगरीकरण क्या इंगित करता है? तो यह जो है गंगा घाटी में नगरीय संस्कृति का उत्थान। गंगा घाटी में नगरीय संस्कृति का उत्थान। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, महाजनपदों के उदय के कारण के रूप में संबंधित नहीं है। महाजनपदों के उदय के कारण के रूप में संबंधित नहीं है, ये संबंधित नहीं है। इसका आंसर होगा ए, विदेशियों के द्वारा विजित होने का भय। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व के सोलह महाजनपदों के विषय में निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में सूचना मिलती है? तो यह कौन सा बौद्ध ग्रंथ है सूचना मिलती है, ये पूछ रहा है इसमें। तो वह बौद्ध ग्रंथ का नाम है अंगुत्तर निकाय। अंगुत्तर निकाय में जो है सोलह महाजनपदों के विषय में जानकारी मिलती है, बौद्ध ग्रंथ है। अगर यहीं पर बौद्ध ग्रंथ की जगह पर जैन ग्रंथ दिया होता तब आपका आंसर हो जाता भगवती सूत्र। भगवती सूत्र में सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, जो जैन ग्रंथ है, इसका नाम है भगवती सूत्र। यहाँ पर बौद्ध ग्रंथ दिया है तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा अंगुत्तर निकाय। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कथन और कारण से है। कथन दिया है मौर्यकालीन राजाओं ने धार्मिक आधार पर गांवों का दान नहीं किया, और कारण दिया है भूमिदान के विरुद्ध कृषकों ने विद्रोह किया। तो इसमें देखिए ए तो सही है लेकिन आर इसमें गलत है, यानी ए सही है परंतु आर गलत है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, कथन ए सही है किंतु कारण आर गलत है। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित मौर्य शासकों पर विचार कीजिए, इसमें किसकी उपाधि देवनाम प्रिय थी? देवनाम प्रिय। अब देखिए इसमें देवनाम प्रिय की जो उपाधि धारण किए थे केवल अशोक ने इसमें किए थे, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, केवल एक इसमें सही है, यानी देवताओं का प्रिय देवनाम प्रिय की उपाधि धारण किए थे अशोक ने। सारी अशोक नहीं, एक और है इसमें, अशोक और दशरथ दो लोग हैं, दशरथ का भी नाम मिलता है उल्लेख कहीं कहीं, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, एक और दो इसमें सही है, अशोक और दशरथ देवनामप्रिय की उपाधि धारण किए थे।
क्वेश्चन नंबर 21 है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। अपवाहन, अभिसयंद वामन, अहिंसा उपासक की स्थिति में से किसके किनके संबंध में अर्थशास्त्र तथा अशोक का अभिलेख पूर्णतः साम्यता रखता है? तो पूर्णतः साम्यता रखता है तो इसमें आंसर हो जाएगा अपवाहन और अहिंसा, ये अशोक वाला जो है, तो इसका आंसर हो जाएगा एक, एक और तीन इसमें सही है। अशोक का अभिलेख पूर्णतः साम्यता रखता है एक और तीन, अपवाहन और अहिंसा। क्वेश्चन नंबर 22 है, अशोक के निम्न में से किस शिलालेख में एक ग्राम के भू राजस्व में रियायत का उल्लेख है? भू राजस्व के रियायत का उल्लेख है तो वह है लुम्बनी का स्तंभ अभिलेख। लुम्बनी का स्तंभ अभिलेख यानी अशोक अपने राजाभिषेक के जो है या अभिषेक के बीसवें वर्ष लुम्बनी ग्राम में गया था और वहाँ पर जो कर का भाग था एक बटा आठ उसको घटाकर, यानी सारी पहले एक बटा छः था तो उसको घटाकर एक बटा आठ कर दिया था। क्वेश्चन नंबर तेईस है, गद्यांश जहाँ यवन राजा जिसका नाम अग्नियोग है शासन करता है और अग्नियोग के राज्य के परे चार राजाओं तुलमाया, अंत्यकीन, संग तथा अलिक सुंदर का क्षेत्र है लिया गया है। तो यह लिया गया है किसके द्वारा? तो यह किससे लिया गया है? तो ये लिया गया है अशोक के अभिलेख से। आंसर होगा ए, अशोक के अभिलेख से। क्वेश्चन नंबर चौबीस है सुमेलित करने के लिए, तो चलिए इसको सुमेलित करते हैं। गौतम बुद्ध धर्म चक्र परिवर्तन मुद्रा, जिन, जिन जो है कायोत्सर्ग अभिमुद्रा। इसके बाद दिया है विष्णु गरुण ध्वज, बोधिसत्व मैत्रेय, ये है सुराही तथा जप माला। इस प्रकार ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, उत्तर पश्चिम भारत में यवनों के शासनकाल में उपस्थित नहीं था।
तो इसमें क्या उपस्थित नहीं था? तो इसमें जो है विस्तृत भू अनुदान ये उपस्थित नहीं था। आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर 26 है, निम्नलिखित राजा राजवंशों में किसके द्वारा द्वारा यहाँ पर शासित क्षेत्र में राज्य संरचना का वर्णन एक गांव राज्य के रूप में मिलता है? एक गांव राज्य के रूप में मिलता है तो वह है, आंसर होगा डी, गंग। गंग वंश के राजवंशों के ये जो है आधुनिक में अगर देखा जाए तो मैसूर के दक्षिण में गंगों का राज्य स्थित है, जो गंगों की राजधानी कभी अस्थायी नहीं रही है। तो गंग, इसमें आ जाएगा आंसर गंग राजवंश। क्वेश्चन नंबर 27 है सुमेलित करने के लिए, तो चलिए इसको भी सुमेलित करते हैं। एक तरफ पूरा अवशेष, एक तरफ स्थान दिया है। प्रस्तर हाथी कहाँ से मिला है ये? धौली से, यानी ए का 4। प्रस्तर हाथी कहाँ से मिला है? धौली से। इसके बाद ये चतुष्पक्षीय सिंह, तो चतुष्पक्षीय जो सिंह मिला है ये सारनाथ से मिला है। शुंग कर्ण नक्काशी, तो शुंग कर्ण नक्काशी जो मिला है भरहुत से मिला है। और भव्य प्रवेश द्वार मिला है कहाँ से? सांची से। इस प्रकार ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर 28 है, प्राकृत कविताओं की संग्रह गाथा, संग्रह गाथा सप्तशती में मिलता है। यानी प्राकृत कविताओं की संग्रह गाथा सप्तशती में मिलता है। तो इसमें किसका वर्णन किया गया है गाथा सप्तशती में? तो इसमें वर्णन किया गया है प्रेम गाथाओं का वर्णन, प्रेम गाथाओं का वर्णन। क्वेश्चन नंबर 29 है सुमेलित करने के लिए, तो चलिए इसको भी सुमेलित करते हैं। एक तरफ भूदृश्य, एक तरफ लक्षण दिया है, तो इसको भी सुमेलित करते हैं। मुल्लान, तो मुल्लान जो है चारागाह तथा जंगल से संबंधित है। मरुतम, मरुतम जो है उपजाऊ नदी घाटी से संबंधित है। कुरिची, कुरिची जो है पहाड़ियां तथा वन से संबंधित है। नेपतल, तो नेपतल जो है तटीय क्षेत्र से संबंधित है। इस प्रकार ये सुमेलित है।
क्वेश्चन नंबर तीस है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा दस्तावेज दक्षिण भारत के मुसरी नामक स्थान पर आगस्तस के मंदिर का साक्ष्य प्रस्तुत करता है? तो ये प्रस्तुत करता है Periplus of the Erythraean Sea, Periplus of the Erythraean Sea, यानी कि इसका आंसर होगा ए। और इसके अलावा इसमें जो है आपको वीडियो में आंसर भी प्रोवाइड करा दिया गया है, आंसर शीट। कोई पीडीएफ अगर डाउनलोड करता है तो कई कमेंट आए थे कि आंसर सी अगर डाउनलोड करते हैं तो आंसर सी इसमें होता ही नहीं, कैसे पता चलेगा गलत है कि सही है कौन सा। इसलिए हर वीडियो में जो है पीडीएफ ही होता है, वीडियो पूरा पीडीएफ पर ही डाउनलोड करते हैं और इसमें जो है उसके लास्ट में ये आंसर की भी प्रोवाइड करा दे रहे हैं। देखिए आंसर की है भाग एक सौ सत्तासी। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।